हेलो दोस्तों, मैं कुंदन कुमार हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज है चौदह अगस्त 2020 और आज दोपहर 12 बजे झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी ने झारखंड के नए प्रतीक चिन्ह को झारखंड के सभी राज्यवासियों के लिए समर्पित कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, और इसको 15 अगस्त 2020 मतलब कल इसको लागू किया जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में आप लोग झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह को डिटेल में समझेंगे और उससे रिलेटेड टॉप फिफ्टीन प्रश्न को देखेंगे, जो कि आने वाले सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। और इससे पहले यदि अभी तक आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो नीचे में जो रेड कलर का आपको बटन दिख रहा है उसको दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साइड में बेल आइकॉन की घंटी है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको जीके जीएस से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलते रहे। तो चलिए अब इसको डिटेल में समझते हैं। तो ये रहा दोस्तों झारखंड राज्य का नया प्रतीक चिन्ह जो कि झारखंड सरकार के द्वारा जारी किया गया है। और मैं आपको बता दूं कि कुछ दिन पहले ही झारखंड सरकार द्वारा इस लोगो को जारी कर दिया गया था, लेकिन उसमें कुछ त्रुटि होने के कारण उस प्रतीक चिन्ह को बहुत ज़्यादा विरोध किया गया था और इसीलिए उसको दोबारा से संशोधित करके इस लोगो को जारी किया गया है। ठीक है, तो चलिए अब इसको समझते हैं कि इसमें क्या क्या दर्शाया गया है। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इसके आकार का। तो इसका आकार आपको अच्छी तरह से दिख रहा है कि वृत्त आकार का है। और इससे पहले जो झारखंड का पुराना लोगो था उसका आकार आपको याद होगा कि चतुर्भुज आकार का था। ठीक है, अब बात करते हैं इसमें गोल घेरों की संख्या कितनी है। आपको एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि झारखंड का जो नया लोगो है उसमें कुल गोल घेरों की संख्या कितनी है, तो आपको उसका जवाब देना है सेवन। ठीक है, ऑल टोटल सेवन है। और कैसे है मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए ये पहला गोला है, ठीक है, ये सबसे पहले पहला गोला है, उसके बाद ये दूसरा, उसके बाद तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा और ये सातवां। ठीक है, ऑल टोटल सेवन गोल घेरा बनाया गया है, जिसमें कि यदि आपको पूछेगा कि पहला गोल घेरा में कौन चीज का चिन्ह दिया गया है तो आपको बताना है अशोक स्तंभ का। उसके बाद दूसरा जो गोल घेरा है उसमें छोटे छोटे गोल घेरा बनाया गया है सफेद कलर का, ठीक है, छोटे छोटे। उसके बाद आपको पूछेगा, यदि थर्ड में पूछेगा तो थर्ड में बताना है झारखंड के जनजातियों को उत्सव मनाते हुए, ठीक है, जो झारखंड के जनजाति है उसको उत्सव मनाते हुए दर्शाया गया है इसमें। उसके बाद जो चौथा लाइन है, जो चौथा आपका गोल घेरा है उसमें बनाया गया है झारखंड का राजकीय पुष्प जो है पलाश, ठीक है, पलाश फूल को दिखाया गया है। उसके बाद पांचवा में दिखाया गया हाथी को और छठा में दिखाया गया है गवर्नमेंट ऑफ झारखंड लिखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद जो सातवां लाइन है उसमें कुछ नहीं, वो आपका रिक्त है, मतलब खाली है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं कि कौन सा चिन्ह कौन सा चीज़ को दर्शाता है। चलिए अब इसको डिटेल में देखते हैं। देखिए यहाँ सबसे पहले बात करते हैं हरे रंग का, इसको मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको देखने में सुविधा हो। तो देखिए दोस्तों यहाँ सबसे पहले आपको दिखाई दे रहा होगा हरा रंग, ठीक है। यहाँ मैं आपको एक बार लोगो को ला के दिखा देता हूँ। यहाँ जो हरा रंग का लोगो बनाया गया, देखिए ये हरे रंग का जो प्रतीक है ये हरा रंग, ठीक है, इसको आपको ये जो है हरा रंग किस चीज़ को दर्शा रहा है, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पर क्या बता रहा है। देखिए यहाँ सबसे पहले नए राज्य, यहाँ बोल रहा है नए राज्य चिन्ह का हरा रंग जो है वो संपूर्ण राज्य में फैली हरियाली, ठीक है, संपूर्ण राज्य में फैली हरियाली व वन संपदा का परिचायक है, ठीक है। उसके बाद बोल रहा है कि प्राकृतिक सौंदर्य और संसाधनों के विभूषित झारखंड विकास के पथ पर लंबे लंबे पग धरने हेतु आवश्यक कच्चे मालों के परिपूर्ण है, ठीक है। तो ये था दोस्तों हरा रंग का प्रतीक। अब बात करते हैं हाथी, जो यहाँ पर हाथी दर्शाया गया है, ये हाथी जो यहाँ पर दर्शाया गया, मैं और एक बार दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ आपको इसको जूम करके आपको दिखा दे रहा हूँ। देखिए ये जो हाथी यहाँ पर दर्शाया गया है इसको किस लिए दर्शाया गया है, देखिए इसको मैं दिखा दे रहा हूँ आपको। देखिए यहाँ सबसे पहले यहाँ बोल रहा है हाथी को किस लिए, यहाँ बोल रहा है कि राज्य के ऐश्वर्य, यहाँ बोल रहा है कि राज्य के ऐश्वर्य और प्रचुर प्राकृतिक संसाधनों को दर्शाता है। उसके बाद बोल रहा है कि हाथी झारखंड के महान इतिहास, शक्ति और सामूहिक बुद्धिमानता का प्रतीक है। उसके बाद बोल रहा है कि वर्तमान में सुनहरे भविष्य के मध्य खड़ी सभी विधाताओं का दमन करते हुए आगे बढ़ने के संकल्प का प्रतीक है हाथी, ठीक है। तो इसीलिए हाथी को दर्शाया गया है। अब बात करते हैं पलाश का फूल का। तो पलाश का फूल जो है फ्लेम ऑफ द फॉरेस्ट इसको कहा जाता है और इसके नाम से प्रसिद्ध पलाश का फूल, जिसको कि झारखंड के झारखंड में इसको टूसू का फूल भी कहा जाता है, ठीक है। टूसू का फूल जो है झारखंड के प्राकृतिक सौंदर्य और और सुरगम्यता को प्रतिबिंबित करता है, ठीक है। और पुष्पित होता पाला पलाश का फूल जो है वो वसंत ऋतु के आगमन का प्रतीक है और वही वसंत ऋतु जो समृद्धि का संदेश लेकर आता है, ठीक है। अब बात करते हैं स्थानीय उत्सव। देखिए स्थानीय उत्सव को कहाँ पर दर्शाया गया, देखिए मैं आपको बता दे रहा हूँ। देखिए यहाँ दोस्तों इसको और जूम कर दे रहा हूँ। देखिए यहाँ आपको क्लियर दिख रहा होगा, ये ये देखिए यहाँ पर व्यक्ति दिखाया गया है, ठीक है, जो कि झारखंड के जनजातियां हैं। तो इसको किस लिए दर्शाया गया है इसको देखते हैं। अब देखिए यहाँ सबसे पहले बोल रहा है स्थानीय उत्सव, इसको समझते हैं। अब देखिए यहाँ सबसे पहले बोल रहा है कि स्थानीय त्योहारों को चित्रित करने वाले जनजातीय कला को नए राज्य चिन्ह के स्थान दिया गया है। मतलब इस नए राज्य चिन्ह में इसका एक नया स्थान दिया गया है जो जनजातीय कला को, ठीक है, जो कि राज्य के समृद्धि और विविधपूर्ण परंपराओं के साथ उसकी निराली संस्कृति को, धरोहर को बोध कराते हैं। अब बात करते हैं झारखंड के नहीं भारत के राज्य चिन्ह जो कि अशोक स्तंभ है। नए राज्य चिन्ह में केंद्रीय भाग के उकेरा राज्य उकेरा गया अशोक स्तंभ भारत के उत्तम सहकारी संघवाद, इसमें झारखंड के सहभागिता एवं अद्वितीय भूमिका को रेखांकित करता है, ठीक है। तो ये था दोस्तों पूरा डिटेल में। अब इसके बारे में जो है मैंने 15 क्वेश्चन सेलेक्ट किया है जो कि आने वाले एग्जाम में आपका पूछे जा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं पहले प्रश्न को। तो ये रहा दोस्तों पहला प्रश्न जिसमें पूछ रहा है कि झारखंड के नए लोगों का आकार किस प्रकार का है। तो दोस्तों आपको मैंने अभी अभी आपको बताया कि झारखंड का जो नया लोगो है उसका आकार जो है वो वृत्त आकार का है, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है झारखंड के नए लोगों को बनाने में कितना दिन का समय लगा। तो दोस्तों झारखंड का जो नया लोगो है उसको बनाने में 205 दिन का समय लिया गया, ठीक है, 205 दिन का। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है झारखंड के नए प्रतीक चिन्ह में कुल कितने गोल घेरे की संख्या है। तो दोस्तों गोल घेरे की संख्या सेवन है, जो कि मैंने आपको बताया, ठीक है, आपको याद रखना है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है झारखंड राज्य के नए प्रतीक में कुल हाथियों की संख्या कितना है। जो हाथियों की संख्या बनाया गया उसमें, तो उसमें कुल कितना हाथी बनाया गया है आपको याद रखना चौबीस, ट्वेंटी फोर, ठीक है। ऑल टोटल ट्वेंटी फोर हाथियों की संख्या उसमें बनाया गया है, आप चाहते हो तो गिन के देख सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है झारखंड राज्य के नए प्रतीक में कुल पलाश फूलों की संख्या कितना। जो पलाश का फूल बनाया गया उसमें उसकी संख्या कुल है कितना, इसका भी संख्या चौबीस आपको याद रखना है। हाथी और पलाश फूल, ठीक है, हाथी और पलाश फूल ये दोनों की संख्या सेम है, आपको याद रखना है चौबीस, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है झारखंड राज्य के नए प्रतीक में मानव आकृति की संख्या कितनी है। जो जनजातियों को, जो जनजातियां मतलब त्यौहार मनाते हुए जो नजर आ रहे हैं उसकी कुल संख्या कितना है, तो आपको याद रखना है अड़तालीस, ठीक है। उसका डबल आपको करना है, चौबीस का डबल कितना हुआ अड़तालीस, तो आपको अड़तालीस याद रखना है, चौबीस जोड़ा, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह में अशोक स्तंभ के चारों ओर गोलाकार आकृतियों की संख्या कितना। जो छोटे छोटे गोले हैं, जो कि मैंने आपको बताया, जो छोटे छोटे गोला है उसमें वो छोटे छोटे गोलों की संख्या कितना है, तो आपको बताना है सिक्सटी, ठीक है। और जो इससे पहले जो कुछ दिन पहले जारी किया गया था उसमें इकसठ गो दे दिया गया था, ठीक है, इकसठ गो, इसीलिए उसमें जो है अपवाद आ गया था, इसलिए उनको जो है एक कम करके साठ बना दिया गया है, तो उसमें साठ गो है, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है झारखंड के नए प्रतीक चिन्ह में प्रथम गोल घेरा में क्या स्थित है। तो मैंने आपको बताया कि झारखंड के प्रतीक चिन्ह का जो पहला गोल घेरा है उसमें क्या है दोस्तों, अशोक स्तंभ, ठीक है, अशोक स्तंभ उसमें बनाया गया है पहला गोल घेरा में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह के दूसरे गोल घेरा में क्या है, तो आपको याद रखना है उसमें सिक्सटी छोटे छोटे गोला है, टोटल साठ गो जो है वो छोटे छोटे गोला बनाया गया है जो कि सफ़ेद कलर का है, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह के जो है तीसरे गोल घेरा में क्या है, तो तीसरा गोल घेरा में आपको याद रखना है दोस्तों, तीसरा गोल घेरा में क्या है, उसमें मानव आकृतियां बनाया गया, ठीक है, मानव आकृतियां जो कि नृत्य, जो कि जनजातियां हैं जो कि त्यौहार मनाते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है झारखंड राज्य के, यहाँ बोल रहा है, एक मिनट, हाँ देखिए यहाँ बोल रहा है कि झारखंड नए नए प्रतीक चिन्ह में चौथा गोल घेरा में क्या स्थित है, तो इसमें चौथा में आपको याद रखना है दोस्तों पलाश का फूल है, ठीक है। चार नंबर में, चार नंबर में क्या है, पलाश का फूल है, आपको याद रखना, ये सभी आपका एग्जाम में बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम के दृष्टि से, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का। झारखंड नए प्रतीक चिन्ह में पांचवें गोल घेरा में क्या है, तो पांचवा गोल घेरा में हाथी है, आपको याद रखना है, ठीक है। पांचवा गोल घेरा में हाथी बनाया गया है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का, झारखंड के नए प्रतीक चिन्ह में छठा गोल घेरा में क्या है, तो इसमें लिखा हुआ है गवर्नमेंट ऑफ झारखंड और हिंदी से लिखा गया है झारखंड सरकार, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को, तो देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है झारखंड राज्य के झारखंड नए प्रतीक जो है प्रतीक चिन्ह में सातवां गोला में क्या है, तो वो गोला में कुछ नहीं है, मतलब रिक्त है, वो खाली है, ठीक है, उसमें कुछ नहीं बनाया गया है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का, तो ये देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य के नए प्रतीक चिन्ह का अनावरण एवं झारखंड के प्रदेशवासियों को कब समर्पित किया गया, तो आपको याद रखना आज की तारीख, आज कितना तारीख है, चौदह अगस्त 2020, ठीक है, और आज जो है इसको समर्पित किया गया पूरे झारखंड वासियों को आज के डेट में समर्पित कर दिया गया है, ठीक है। और कल है पंद्रह अगस्त, तो कल पंद्रह अगस्त 2020 को इसको लागू कर दिया जाएगा, जो कि अगला क्वेश्चन है। देखिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, झारखंड के नए प्रतीक चिन्ह को कब लागू किया जाएगा, तो इसको लागू जो है पूरे झारखंड में कब से किया जाएगा, पंद्रह अगस्त 2020 से, और आज ही इसको समर्पित कर दिया गया है पूरे राज्यवासियों को, ठीक है। तो ये था दोस्तों पूरा डिटेल जो कि मैंने आपको बता दिया। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सअप फेसबुक में शेयर कीजिए ताकि सभी दोस्तों को पता चल सके अपने राज्य के इन्फॉर्मेशन के बारे में, ठीक है। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नए क्लास के साथ, तब तक के लिए बाय। यदि आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के चैनल से जुड़े रहिएगा, ठीक है। फिर मिलते हैं दोस्तों नए क्लास के साथ, तब तक के लिए।